Welcome to sure success. तो I hope you guys are doing great. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक वीडियो लेके आया हूँ। तो आज का आपका टॉपिक जो होने वाला है वो है एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, वो जो कि है tense. तो tense आप सभी को पता ही है, उसका मतलब है काल। तो यह एक ऐसा टॉपिक है मेरे ख्याल से कि यह आज भी एक बड़ी समस्या बनी हुई है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि टीचर्स लोग तो पढ़ाने को पढ़ाते ही है, लेकिन जो स्टूडेंट्स है इसको समझने की बजाय रट्टा मारने लगते हैं। हम क्यों रट्टा मारते हैं यह भी एक सवाल ही है, क्योंकि हमें समझ में नहीं आता और हम क्वेश्चंस नहीं करते टीचर्स से। मतलब कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि बहुत एक्टिव होंगे, वो क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो कि जिन्हें क्वेश्चंस करने में डर लगता हो या फिर उनको शाइनेस फील होता हो। तो उन लोगों के लिए मैं एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आपको tense में बहुत अच्छी तरह से समझा दूंगा। बेसिक्स लेसन है ये। तो अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं और आप अगर मैं जो सिखाने वाला हूँ उसको डे टू डे लाइफ में डेली यूज़ नहीं करेंगे तो यह वीडियो आप लोगों के लिए नहीं है, अभी बंद कर दीजिए। और यह वीडियो उन्हीं लोगों के लिए जो इसे डे टू डे लाइफ में यूज़ करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो जैसा कि आज का टॉपिक हम लोगों का tense है, तो काफ़ी सारे लोगों को यह पता होगा कि tense क्या है। तो जिनको यह पता नहीं है उनके लिए मैं थोड़ा सा उसका आइडिया दे देता हूँ कि tense को हम tense क्यों बोलते हैं और tense का मतलब क्या है। तो tense का आपका डेफिनेशन जो है इस प्रकार है। Tense is a grammar term used to indicate whether a sentence is in the past, present और the future. तो इसका सिंपल सा मतलब यह है कि tense जो है ये एक ऐसा शब्द है, मतलब कि जो काल है यह एक ऐसा शब्द है जिससे हमें यह पता चलता है कि वाक्य जो है वो आपका भूतकाल में है या फिर वर्तमान में या फिर भविष्य में। तो यह होने का आपको ज्ञान मिलेगा। tense का मतलब यह है। तो चलिए tense के आपका परिभाषा समझ में आ गया होगा। तो आपका tense कितने प्रकार के होते हैं? tense आपका तीन प्रकार में बटा गया है। वह है Present tense मतलब कि वर्तमान काल, पास्ट tense मतलब कि भूतकाल, फ्यूचर tense मतलब कि भविष्य काल। तो यह आपको सभी को पता ही होगा कि Present का मतलब क्या है, पास्ट का मतलब क्या है और फ्यूचर का मतलब क्या है। तो Present का मतलब है आपका वर्तमान, यानी कि जो अभी चल रहा है, और पास्ट का जो मतलब है वह है भूतकाल, मतलब कि जो बीत चुका है, मतलब जो जा चुका है। और फ्यूचर का आप सभी को पता ही है कि भविष्य मतलब जो आने वाला है। तो यह भी आपको क्लियर हो गए होंगे।
यह है आपके tense के parts, present tense, past tense और फ्यूचर tense. तो आपको मैं यह बताऊंगा कि अभी ये जो तीन टाइप्स है टेंसेस के, तो यह है यह ईच tense आपका चार हिस्सों में बांटा गया है। तो मतलब कि टोटल आपके होंगे 4 × 4 × 4, आपके 12 हिस्सों में बांटा गया है। लेकिन आपको 12 ही नहीं समझने पड़ेंगे, अगर आपने एक का भी समझ लिया तो आप तीनों में वो कोरिलेट करके आप समझ सकते हैं। तो चलिए आपको मैं बता देता हूँ कि कौन से वो चार भाग है जो बटे गए हैं। तो फर्स्ट है आपका इनडेफिनेट। इनडेफिनेट का मतलब है आपका अनिश्चित। अनिश्चित यह एक ऐसा वाक्य है जिनका समय निर्धारित नहीं होता, मतलब कि कब शुरू हुआ कब ख़त्म हुआ ये पता नहीं चलता। जैसे मैं खाना खाता हूँ, I eat food. यहाँ पर आपको बताया गया है कि मैं खाना खाता हूँ, लेकिन कब खाता हूँ कब तक खाऊंगा यह पता नहीं। तो यह है आपका इनडेफिनेट, मतलब कि अनिश्चित, आपका कोई समय निर्धारित नहीं होता इसमें। तो आपका नेक्स्ट है कंटिन्यूअस tense. तो कंटिन्यूअस को हम हिंदी में बोलते हैं जारी रहना। तो ऐसे वाक्य में भी हमको यह पता नहीं होता कि काम कब शुरू हुआ कब ख़त्म होगा, यह सब हमको मालूम नहीं होगा। लेकिन इसमें काम चल रहा है यह हमको ज़रूर मालूम है। जैसे कि आपको मैं उदाहरण दे देता हूँ, मैं खाना खा रहा हूँ, मैं खाना खा रहा हूँ, I am eating food, I am eating food. इसमें आपको यह नहीं पता है कि कब से खा रहा हूँ कब तक खाऊंगा, लेकिन मैं खा रहा हूँ, मतलब कि यह जारी है, काम चल रहा है। तो आपका नेक्स्ट है परफेक्ट tense. तो परफेक्ट tense क्या है? ये वो tense है जिसमें काम के पूरे हो जाने का बोध हो, मतलब कि कोई काम अगर कंप्लीट हो जाए तो उसे हम कहते हैं परफेक्ट tense. जैसे कि मैं खाना खा चुका हूँ, तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि I ate the food, इसका मतलब यह पूरा हो चुका है। तो यहाँ हमें यह बताया जा रहा है कि काम हो चुका है, खाना खा चुका हूँ मतलब कि काम पूरा हो चुका है। तो यह चीज़ आती है आपकी परफेक्ट tense में। तो आपका नेक्स्ट है और लास्ट पार्ट है परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. तो यह थोड़ा अजीब सा है, आपको समझ में आ भी सकता है नहीं भी, लेकिन आपको लास्ट में जब मैं उदाहरण दूंगा तो तब आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो इसमें क्या होता है कि अगर कोई काम ये इस tense में कोई काम हो भी चुका है और जारी भी है, जैसा कि मैंने कहा था कि आपको समझ में आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। तो चलिए मैं आपको उदाहरण दे देता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके। तो उदाहरण है आपका, मैं 1 घंटे से खाना खा रहा हूँ।
तो आप जैसे कि आपने देखा कि I am eating my food since 1 hour, I am eating my food since 1 hour, मतलब कि यहाँ पर क्या बोला है, मैं 1 घंटे से खाना खा रहा हूँ, मतलब कि 1 घंटे से मैं वो काम कर रहा हूँ और किए जा रहा हूँ, लेकिन मैं कर ही रहा हूँ, वो अभी कितने समय तक होगा वो नहीं पता है। जैसे कि यहाँ पर है वो हो चुका है, खाना खा चुका है, लेकिन जारी भी है, खा भी रहा हूँ और कब तक खाऊंगा ये पता नहीं। तो यह थे हम लोगों के 4 भाग tense के। और एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि वह 4 भाग कौन से हैं। Indefinite tense, continuous tense, perfect tense, perfect continuous tense. तो इनडिफिनिट में आपको क्या देखने मिलेंगे कि यह अनिश्चित है, मतलब कि कब शुरू हुआ कब ख़त्म हुआ ये आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। और यह जो कंटिन्यूअस tense है इसमें आपको देखने को मिलेंगे कि काम के जारी रहने को देखने को मिलेंगे, लेकिन इसमें भी आपको नहीं पता चलेगा कि कब शुरू हुआ और कब ख़त्म होगा। परफेक्ट tense में आपको देखने को मिलेंगे कि इसमें काम पूरा हो चुका है, और परफेक्ट कंटिन्यूअस tense में आपको यह देखने को मिलेगा कि काम पूरा हो चुका है और जारी भी है। तो यह थे आपके 4 भाग। तो पहले तो मैंने बोला था कि 12 भाग है, लेकिन अभी तो मैंने 4 भाग समझाया आपको। तो देखिए, अब देखिए हम tense के इन 4 भागों को इन तीनों काल में फिट करेंगे, Present, पास्ट और फ्यूचर में, वर्तमान, भूत और भविष्य काल में हम फिट करेंगे। तो कैसे फिट होगा देखिए, तो आपको करना कुछ नहीं है। तो ये जैसे आप देख रहे हैं कि Present, पास्ट और फ्यूचर, यही नाम को आपको बस इनके आगे लगा देना है। तो क्या होगा, present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. तो पास्ट का past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Future का future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous. तो इस प्रकार आप देखिए 4 4 मिला के हो गए आपके 12। तो यह 12 जो भाग है आपके, इनको मैं आपको समझाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि अगर आपको ज़्यादा पढ़ाऊंगा तो आपका दिमाग नहीं चलेगा और मेरा भी। तो by this we come to an end of the video. आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो ज़रूर से लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जिन्होंने भी मेरे पिछले वीडियो वर्ड सेंटेंसेस के ऊपर नहीं देखा हो ज़रूर से देखिए, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।